ओ Jaipur का सन्हारा जी, मन श्याम धणी ने सजाना से। देखो, मैं तो सजाने रिझाने और गाने की बात करता हूं, क्योंकि मैंने अपनी उम्र में कभी किसी चीज की कमी नहीं देखी, ना कभी किल्लत देखी, ना उसने देखने दी। और जिसने जैसा माहौल देखा हो वो वैसी ही बात करता है। मुझे जब से इनकी शरण मिली है, जो था वो 100 गुना हो गया, लेकिन था उसने दिया हुआ था। ऐसा नहीं था कि मेरी कहानी बिल्कुल ही, वो एक गरीब किसान था, उसके ये था, उसके वो था, ऐसा नहीं था। कृपा ने कृपा ने कृपा से मिला दिया, कृपा ने कृपा से मिला दिया। जो फूल खिला हुआ था उसको महका दिया। हाँ? कृपा ने कृपा से मिलवा दिया। जो फूल खिला हुआ था, मुरझाया नहीं था, बस खुशबू चली गई थी। जो फूल खिला हुआ था उसे महका दिया। आंगन बड़ा अच्छा था उसे भी चहका दिया। आंगन बड़ा अच्छा था उसे भी चहका दिया। कैसे बताऊं श्याम ने क्या कुछ नहीं दिया साहब, क्या बताऊं। हाँ? सुनना जरा, अनाज मंडी है क्या बल्लभगढ़ में भी है क्या? पुराने जमाने में, मतलब 20-25 साल पहले, पुराना तो क्या था, 20-25 साल पहले आज भी जो मंडियां हैं उनके अंदर गद्दियां लगी हैं, फट्टे लगे हैं और उसके ऊपर गद्दा लगा है, मस्टंड लगा है, दो तकिए पड़े हैं, सेठ जी वहीं से सौदा करते हैं। और आज भी पुराने दुकानदार आपको मिलेंगे ना तो उनको पास वो गद्दी मिलेगी। नए वाले तो महंगी महंगी कुर्सियां लगा देते हैं घूमने वाली, लेकिन पुराने वाले उसी पे कर लिया करते थे सब कुछ। रोटी भी उसी पे खा लिया करते थे, 2 घंटे उसी पे सो लिया कर लेते और उसी पे ही सौदा कर देते थे। हैं? अब तो रोटी खाने का कमरा अलग है, बैठने का कमरा अलग है, कोई आ जाए तो उससे मिलने का कमरा अलग है। तो 20 साल पहले हरियाणा में अनाज मंडी के अंदर एक सेठ जी अपना काम कराया करते, उनकी दुकान पे एक नौकर काम कराया करता। अब जो पुराने लाले पुराने बनिए कह लो, कोई काम भी ना हो ना तो भी छोरे को बोल देते चल पैर ही दबा दे, खाली सुहाता को नहीं, <laughs> खाली सुहाता को नहीं, चल अच्छा एक काम कर, जा सब्जी ले आ, अरे ना बैठ मेरे सामने ना बैठ, चल जा। सच्चाई है नहीं है, है ना? तो दोपहर का टाइम था, बाबूजी कोई आदेश है क्या? मैं आदेश हो तो मैं तो अब दोपहर का टाइम था, सेठ जी से सेठ जी का दोस्त मिलने आ गया और उसके थैले में कुछ था। नौकर ने कहा बाबूजी थैला मुझे पकड़ा दो, मैं साइड में रख देता हूं। सेठ जी बोले इसको हाथ नहीं लगाना, अणक थी ना, जिसकी कोठी दाने उसके कमले भी सियाणे, अणक थी, बोला इसके हाथ नहीं लगाना। नौकर थोड़ा सा तेज था, बोला बाबूजी क्यों, ऐसा क्या है इसमें? बोला इसमें खाटू श्याम जी का मुकुट है चांदी का। तो बोला बाबूजी हम हाथ नहीं लगा सकते? बोला ना। तो बोला क्यों? बाबा जितना थारा है मारा भी तो है, है? बोला लेकिन तू हाथ नहीं लगा सकता। बोले हाथ नहीं लगा सकते? तो बोले ठीक है कोई बात नहीं, जय श्री श्याम। उसी टाइम उस नौकर ने श्याम बाबा को अर्जी लगाई कि बाबा अगर तू है तो ऐसी कृपा करियो जो ताना इस सेठ ने मुझे दिया कि मैं तेरे चढ़ते हुए मुकुट के हाथ भी नहीं लगा सकता, ऐसी कृपा करियो कि मैं भी चांदी का मुकुट लेके तेरे दरबार में आऊं। कभी किसी को बड़े बोल ना बोलो, आपका वक्त 2 मिनट में पलट जाएगा, पता भी नहीं लगेगा, ऐसे पलट जाता है। 20 साल नहीं लगाए बाबा ने, 5 साल के अंदर जो सेठ थैले के अंदर बाबा का मुकुट लेके आया था ना, आज वो नौकर श्याम बाबा की कृपा से बारदाने की मिल का मालिक हो चुका और उस सेठ की दुकान पे कोई भी बारदाना जाना तो उसकी फैक्ट्री से जाता था। और आपको एक बात और बता दूं, कोई भी चीज की मन्नत मांग लेना, याद रखने की जरूरत नहीं है, लिखने की जरूरत नहीं है। उसको जरूरत होगी अपने आप रात को सपने में आएगा और बोलेगा चढ़ा के जा, लिखने की जरूरत नहीं है। अब वही बात उसके साथ हुई, 5 साल पहले बोला वो मुकुट भगत भूल गया, अब भूला तो जनाब आगे रे छोरे के बात, मुकुट बोल के गया था। भगत की आंख में झरझर आंसू। हाँ बाबा मैं बोल के गया था, मैं ला रहा हूं, आता हूं, मैं ला रहा हूं। सुबह उठा घरवाली को बोला कि रात बाबा आया था, मुकुट के लिए बोल के गया। तो बोला ठीक है बनवा लो फिर। क्या बनवा लो, ये तो पूछा ही नहीं बाबा से कहां से बनवाऊं। सेठानी भी समझदार थी, बोले दोबारा बोल के सो जाना, इसी बहाने दोबारा देखने को मिल जाएगा। देखिए जो तालियां होती है ना, इससे पता लग जाता है कि आप कितनी शिद्दत से सुन रहे हो। एक बार अपने लिए तालियां बजा दो। हाँ तो बोला दोबारा दोबारा बोल के सो जियो। अब सेठ रात को बोल के सो गया कि बाबा मुकुट तो पक्का है, लेकिन एड्रेस बता कहां का अच्छा लगता है। अब रात को बाबा फिर आया, बोला वो जो सेठ लाया था जयपुर से बना के लाया था, और तूने मांगा था कि वैसा ही मुकुट चढ़ा के जाएगा, तो जयपुर से बनवा के लिया है? अब सेठ जी गद्दी छोड़ के मुचड़ा सा कुर्ता पहन के जयपुर पहुंच गए। अब हरियाणा के पुराने सेठ कोई देख ले तो समझ नहीं आते कितने बड़े सामने हैं। 100 करोड़ वाला भी गरीब सा नजर आता है, लेकिन ध्यान से देखो सांवरे के करीब नजर आता है। अब जयपुर पहुंच गया, सुनियारे की दुकान के बाहर खड़ा हो गया। अब बाहर वाले गार्ड ने देखा ये गरीब आदमी अंदर जाके क्या करेगा, अंदर तो सोना डायमंड चांदी बिकता है, इसकी जेब में 100 रुपए नहीं लगते। बोले सेठ जी कहां जा रहे हो? सेठ जी बोले बिग बाजार है क्या जो सेल लग रही है, जिस चीज की दुकान है वो लेने जा रहा हूं। बोले जनाब कुछ होना भी चाहिए। सेठ जी के पास नए नए आए थे। सेठ जी ने सीधा 500 काटा, ले बेटा जा चाय पी लीजिए। वो समझ गया सेठ जी पक्के हैं, माल लेके जाएंगे। अब सेठ जी अंदर गए, शोरूम का मालिक आ गया, बोला बाबूजी क्या चाहिए? ओ जयपुर का सुनियारा जी, ओ मन श्याम धनी ने सजाना से। बोले जी श्याम धनी ने सजाना? बोले उनका तो मुकुट लगेगा और उसमें पैसे बहुत लगेंगे, लग नहीं रहा आप दे पाओगे। सेठ जी ने चेकबुक निकाल दी, साइन मार के अमाउंट खाली छोड़ दी। बोले भर ले जितने भरने हैं, पैसे का कोई सवाल नहीं। और सुन, मैंने तो चांदी का बोला था, लेकिन तेरी बात सुन के इब सोने का मुकुट चढ़ाना से।
पक्की बात है, आज ग्यारस की रात है, सुनना जरा, इस भजन के अंदर ग्यारस की भी बात है। आओ जरा मिलके मान लो मंगत, दोनों हाथ उठा के मन्नत मांग लो बाबा के चरणों में कि चढ़ाऊंगा सोने का। ओ Jaipur का सुनियारा जी मन शाम धनी न सजाना है।
Jaipur का सुनियारा जी मन श्याम धणी न सजाना है।
ओ Jaipur का सुनियारा जी मन शाम धनी न सजाना है। Jaipur का सुनियारा जी
मन श्याम धणी न सजाना है।
पैसे का कोई सवाल नहीं, सोने का मुकुट चढ़ाना है।
पैसे का कोई सवाल नहीं, सोने का मुकुट चढ़ाना।
सुनार ने पूछ लिया कैसा बनाऊं, ताली बजाना जरा। मुकुट बना दे ऐसा प्यारे, देखते रह जाए देखने वाले। मुकुट बना दे देखते रह जाए मुकुट बना दे देखते रह जाए
ऐसा प्यारे, देखने वाले। ऐसा प्यारे, देखने वाले।
सुनियार बोला बाबूजी बात तो ठीक है आपकी, लेकिन टाइम नहीं है 6 महीने से पहले। बाबूजी प्लीज मेरे तार टूट जाएंगे, मैं भूल जाऊंगा, प्लीज बैठ जाओ प्लीज, हाथ जोड़ के विनती। अब देखो वो कनेक्शन टूट जाता है। सबका दिल है, सबका दिल है, भगवान ऐसा दिल लाए आपके जीवन में कि आप ये मोतियों नहीं डायमंड की माला मुझे चढ़ा के जाओ। ओए मुकुट बना दे ऐसा प्यार, देखते रह जाए देखने वाले। हल्का Jaipur में गलियों में घूमते तो हल्का हल्का बजता है। मुकुट बना दे ऐसा प्यारे,
बना दे ऐसा प्यारे,
देखते रह जाए देखने वाले।
देखते रह जाए देखने वाले।
सेठ जी बोले 6 महीने की एडवांस बुकिंग चल रही है, टाइम नहीं है। सुनियार बोला 6 महीने की बुकिंग चल रही है। सेठ जी बोले अगर टाइम नहीं है ना तो चेकबुक ब्लैंक दी है, एक नहीं दो पाड़ ले इसमें से।
अच्छा सुनार बोला चाहिए कब? तो सेठ जी ने टाइम दिया, समय में दू तुझे 10वीं तक, समय में दू तुझे 10वीं तक, समय में दू तुझे 10वीं तक, ग्यारस ने मन चढ़ाना है। समय में दू तुझे 10वीं तक, ग्यारस ने मन
चढ़ाना है, 10वीं तक रसने मन चढ़ाना है।
समय में दू तुझे 10वीं तक, ओ Jaipur का सुनियारा जी, मन श्याम धणी न सजाना है।
Jaipur का सुनियारा जी, मन श्याम धनी न सजाना है।
कौन कौन सजाएगा बाबा को? आनंद आ रहा है? अच्छा लग रहा है भजन? एक बार शोर मचा के बताओ अच्छा लग रहा हो तो। हाँ। सुनियार बोला बाबूजी एक बात नहीं समझ आती, जितने लोग आते हैं सारे कहते हैं हल्का बना हल्का बना, तुम्हारा सेठ गजब का, तुम कहते हो भारी बना है। कहानी क्या है? व्यथा और कथा दोनों अलग अलग शब्द हैं। मैंने एक भगत को व्यथा सुनाई, उसने श्याम की कथा सुनाई। मैंने एक भगत को व्यथा सुनाई,
भगत को कथा सुनाई,
उसने श्याम की कथा सुनाई।
उसने शाम की कथा सुनाई,
बोला सच्चे मन से ध्यान लगा,
सच्चे मन से ध्यान लगा,
सच्चे मन से ताली बजाना कि बाबा हमारा काम कर दो। कोई तंत्र मंत्र नहीं है, बस सच्चा दिल। बोला सच्चे दिल से ध्यान लगा,
बोला सच्चे दिल से ध्यान लगा,
हर काम तेरा बढ़ जाना है। Jaipur का सुनियारा जी,
मन श्याम धनी न जाना है। Jaipur का सुनियारा जी, मन श्याम धनी न सजाना है।
पैसे का कोई सवाल नहीं, सोने का मुकुट चढ़ाना है। पैसे का
कोई सवाल नहीं, सोने का मुकुट चढ़ाना है।
कौन कौन चढ़ाएगा सोने का मुकुट बाबा को? ताली बजा के 1 2 3 4।
सुनियार बोला बाबूजी सोना बहुत महंगा है, चांदी का चढ़ा दो, कोई बात नहीं, बाबा माफ कर देगा। हम भी ऐसे काम करते हैं। बोला कोई बात नहीं, काजू कतली बोली थी, बूंदी चढ़ा दे, एक ही बात है, भोग तो लगा ही रहे हैं। नो, सोच कर देखो, जब आमदनी लाख रुपए थी तब भी एक पेड़े का डब्बा, एक मोर छड़ी और एक इत्र की शीशी लेके जाते थे, हैं? आज भी इतना कुछ दे दिया फिर भी वो आइटम नहीं बदली आपकी। जितना दिया उतना वहां भी तो बढ़ोतरी करो, हैं? वहां भी तो बढ़ोतरी। और हमारी विडंबना, प्रसाद का वो लेते हैं चीज जो हमें अच्छी लगती है। लड्डू ले ले जी, ना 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 ना, चिंटू को पेड़े अच्छे लगते हैं यहाँ के, हैं? बाबा को नहीं पूछते क्या अच्छा लगता है बाबा। तन्ने मेले मेले चालू रे, तन्ने तुला दू रे वड़ी मैं वड़ा तुला लू रे, तन्ने तुला दू रे वड़ी मैं वड़ा तुला दू। ये पुराने भक्तों के लिखे हुए भजन है। वो भी रेवड़ी गच्चक खुआ देते थे बाबा को, हमने 56 भोग खुआ दिया तो क्या हो गया है। बोला भाई चांदी का चढ़ा दे, तो सेठ जी बोले ओए चांदी का मुकुट मैं बोल के आया, मेरा सोने जैसा काम बनाया। चांदी का मुकुट मैं बोल के आया, सोने जैसा चांदी का मुकुट मैं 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 सोने जैसा
काम बनाया। बोल के आया, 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 काम बनाया।
बोला फिर सोने का क्यों चढ़ा रहा है, चांदी का ही चढ़ा दे। बोला भाई जब सोने जैसा काम किया तो सोने का मुकुट चढ़ाना, सोने जैसा काम किया
सोने का मुकुट चढ़ाना से,
सोने जैसा काम किया
सोने का मुकुट चढ़ाना से,
सोने जैसा काम किया
सोने का मुकुट चढ़ाना से।
अब सेठ जी की बात सुन के करिश्मा पता है क्या हुआ? जब सेठ जी ने कहा ना सोने जैसा काम किया, सोने का मुकुट चढ़ाना है, तो सुनियार के मुंह में पानी आ गया। बोला इसकी तो मिट्टी सोना होगी, मेरे पास तो पहले ही सोना है, पता नहीं क्या कर देगा। तो सुनियारा भी साथ हो लिया, ताली बजाना जरा। सुनियारा भी साथ हो लिया, सांवरिये ने मन को मोह लिया। हाँ, सुनियारा भी सांवरिये ने सुनियारा भी सांवरिये ने
साथ हो लिया, मन को मोह लिया, साथ हो लिया, मन को मोह लिया।
मित्तल मेरे खाटू वाले का हर कोई जगत में दीवाना है। दीवाने हैं कि नहीं है? तो दोनों हाथ खोल के मिलकर मांगना। ओ जयपुर का सुनियारा जी, मन श्याम धणी न सजाना से। जयपुर का
सुनियारा जी, मन श्याम धणी न सजाना।
बोलिए राजा धीराज महाराज खाटू नरेश की।
खाटू नरेश की।